Samastipur में बूढ़ी गंडक के जलस्तर में कमी होने के साथ ही Samastipur मुक्तापुर के बीच डाउन लाइन पर ट्रेनों का परिचालन सोमवार सुबह से शुरू हो गया है। हालाँकि पानी अभी भी खतरे के निशान से ऊपर है, लेकिन फिलहाल पानी पुल संख्या एक के गार्डर से नीचे चला गया है। अभियंताओं की टीम ने जाँच पड़ताल कर ट्रेनों के परिचालन को हरी झंडी दे दी। मंडल रेल प्रबंधक अशोक माहेश्वरी ने समस्तीपुर में बताया कि बूढ़ी गंडक के जलस्तर में आई कमी और रेल पुल संख्या एक पर पानी के कम दबाव को देखते हुए इस रेल खंड के डाउन लाइन पर ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि Samastipur दरभंगा रेल खंड के डाउन लाइन पर बाढ़ के कारण पिछले 10 जुलाई से ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया गया था।
ये Samastipur दरभंगा के बीच में Samastipur के नज़दीक ब्रिज नंबर वन, उसमें दो ब्रिजेज़ हैं, एक अप लाइन पे और एक डाउन लाइन पे। डाउन लाइन वाले ब्रिज पे पानी का सतह ज़्यादा होने से उस पर ट्रेन ऑपरेशन पिछले आठ नौ दिन से बंद था। आज सुबह मॉर्निंग में इसका सतह नीचे जाने से ये ट्रेन ऑपरेशन इस पर वापस से रिस्टोर कर लिया गया है। ब्रिज की पूरी जांच कर ली गई और इसको ट्रेन ऑपरेशन के लिए सही पाया गया है और उसके उपरांत यहाँ पर ट्रेन ऑपरेशन चालू कर दिया गया है। इससे जो भी शॉर्ट टर्मिनेटेड या डाइवर्टेड ट्रेन्स थी वो वापस नॉर्मल रूट से और अपने ओरिजिनल गंतव्य स्थान पर आने जाने लगेंगे।